How to fix system alert unable to connect the camera problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जब हम कैमरा ओपन करने की कोशिश करते हैं हमें इस तरीके का एरर जो है स्क्रीन पे देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करना है मैं आपको यही बताने वाला हूँ इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। ठीक है, मैं जितना सॉल्यूशन आपको फॉलो करने के लिए बताऊंगा उतना सॉल्यूशन आपको फॉलो कर लेना है, तो आपका जो कैमरा है वो कनेक्ट हो जाएगा और आपका जो कैमरा है वो चालू भी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब हमारे जो कैमरा है उसमें किसी तरीके का बग्स आ जाते हैं, ठीक है, या फिर मोबाइल पे बग प्रॉब्लम हो जाते हैं, तब दोस्तों हमारे जो कैमरा है वो स्टार्ट नहीं हो पाते, कनेक्ट नहीं हो पाते। तो अभी आपको फिक्स कैसे करना है, आप दोस्तों बैक कीजिए, पावर बटन पे क्लिक कीजिए और अपने मोबाइल को सबसे पहले रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोबारा से कैमरा को ओपन करने की कोशिश करें। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं होते तो दोस्तों आपको जाना है सेटिंग पर। ठीक है, सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको ऐप्स सर्च करना है। तो ऐप्स जब आपको मिल जाएगा तो आपको यहाँ पे कैमरा सर्च करना है। कैमरा पर जैसे ही दोस्तों आप जाओगे आपको स्टोरेज ओपन करना है और इसका जो डेटा है उसमें टैप करके ओके कर देना है, तो डेटा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, डेटा क्लियर होने के बाद आप बैक करें, परमिशन पे जाए और सारे परमिशंस एक एक करके अलाउ कर दें। तो सारे परमिशंस अलाउ करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है, दोबारा से मोबाइल को आप रिस्टार्ट कर दीजिए। ठीक है, रिस्टार्ट करने के बाद रिसेंट बटन पे क्लिक करें और सारे ऐप को क्लोज़ कर दीजिए। सारे ऐप क्लोज़ करने के बाद कैमरा ओपन करें और चेक करके देखिए दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों कैमरा का जो प्रॉब्लम है वो आप सॉल्व कर सकते हैं। और दोस्तों कोई डिवाइस में जो है कैमरा को हम अपडेट भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आपके पास कोई सैमसंग के मोबाइल है, ठीक है, तो आप दोस्तों उस मोबाइल पे गैलेक्सी स्टोर में जाके आप अपडेट भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास दूसरे मोबाइल है तो दोस्तों आप चेक करके देख सकते हैं, ठीक है, कि अपडेट का जो ऑप्शन है वो आपके मोबाइल पे है या नहीं है। ठीक है, तो अपडेट का ऑप्शन मिल जाते हैं तो अपडेट कर ले। साथ ही साथ दोस्तों आपका जो मोबाइल सॉफ्टवेयर है वो अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट ज़रूर से कर लेना, क्योंकि दोस्तों मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होने की वजह से भी इस तरीके का प्रॉब्लम आ जाता है हमारे डिवाइस में। तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट ज़रूर करें, ठीक है। तो ये सब दोस्तों आप यहाँ पे सॉल्यूशन कर सकते हैं और हो सके दोस्तों आपने मोबाइल को जो है यहाँ पे सॉफ्ट सेफ मोड पे रिबूट करके भी देख सकते हैं, ठीक है। सेफ मोड पे कैसे रिबूट करना है, आपको पावर बटन पे प्रेस करके ये ऑप्शन निकालना है, पावर ऑफ बटन पे दो सेकेंड आपको क्लिक करके रखना है और ग्रीन बटन पे क्लिक करके आपको रिबूट कर देना है। तो सेफ मोड पे इस तरीके से आप रिबूट कर सकते हैं और उसके बाद मोबाइल को ओपन करके देखिए, सॉल्व हो चुका होगा प्रॉब्लम। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.